जब आप बहुत तीखा खाते हैं, तो आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका मुह और जीब जल रही है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मिर्च में एक यौगिक कैपसेसिन होता है। यह यौगिक आपके दर्द रिसेप्टर्स को चक्मा देता है, जिससे ब्रेन को संदेश जाता है कि जीब दर्द में है और जल रही है। यह केवल मेंटल रियाक्शन है क्योंकि वास्तव में जीब नहीं जल रही होती। बस आपके ब्रेन को ऐसा लग रहा होता है कि जीब जल रही है। अकसर लोग किसी की छीखने पर God bless you कहते हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसा क्यों कहते हैं, वे खुद नहीं जानते। दरसल जब हम छीखते हैं, तो हमारा दिल एक मिली सिकेंड के लिए काम करना बंद कर देता है और इसी लिए उसे God की blessings दी जाती है ताकि उसे कोई problem ना आए। Do you know, जापान में परीक्षा से पहले हर तीन में से एक बच्चे को kit kat दिया जाता है। इसकी वजह बहुत दिल्चस्प है। जापानी भाशा में kit kat को kitokato बोला जाता है। यह इस तरह बोला जाता है जिससे की सुनने में kitokatsu लगे। जिसका मतलब होता है कि आप निश्चित रूप से जीतेंगे। हारपी ईगल दुनिया के सबसे ताकतवर और सबसे बड़े शिकारी पक्षियों में से एक है। इस पक्षी की आँखों की नजर इंसानों से आठ गुना तेज होती है। इसलिए तो ये एक इंच से भी छोटे शिकारी को 650 फीट दूर से देख सकते ह यह पक्षी अपने चेहरे की डिस्क के पंखों को उल्लू की तरह इच्छानुसार नीचे या उपर उठा सकता है। कैसर का फूल दुनिया भर में सुगंधित फूलों में से एक है जिससे मसाला केसर बनता है। यह 3 लाख रुपए प्रती किलोग्राम बिकता है। यह इसलिए क्योंकि एक पाउंड केसर निकालने के लिए लगभग 70,000 फूलों की आवश्यक्ता होती है। मुँ हमें पानी डाल सकते हैं या सीधे इसे खा सकते हैं ? इस पानी के बुल-बुल को ओहो नाम दिया गया है।cję एक ऐसा पदार्थ है जिसे बुल-बुले का आकार दे कर उसमें पानी वरा जा सकता है। पिग्मी मार्मोसेट काफी छोटे बंदर होते हैं जो अपना सिर 180 डिगरी तक घुमा लेता है इस बंदर को लोग करोड़ो रुपए खर्च करकर खरीदते हैं क्या आपको पता है कि हमारा चांद प्रिथवी से हर साल 3.78 सेंटी मीटर दूर जा रहा है घोड़े अपने मूँ से सांस नहीं ले सकते हैं और वे खड़े होकर सो सकते हैं घोड़ो की सुनने की शक्ती बहुत अच्छी होती है वे 360 डिगरी तक के एरिया को देख सकते हैं Do you know Don Pablo Escobar एक ऐसा व्यक्ती था जिसने 2 million US dollar सिर्फ इसलिए जला दिये थे क्योंकि उसके पास लकड़ी की कमी थी और उसकी बेटी को ठंड लग रही थी Do you know the President Tree दुनिया का सबसे बड़ा पेड माना जाता है और यह पेड लगभग 275 फीट लंबा है लगभग 3400 वर्ष पुराना यह पेड आज भी खड़ा हुआ है इस विशाल पेड को लोग दुनिया भर से देखने आते हैं Do you know Norway की जेलों में कैदियों को इंटरनेट की सुविधा मिलती है और यहां सबसे बड़ी सज्जा बस 21 साल की कैद है जैकोबिन कोयल यानी चातक एक ऐसा पक्षी है जो सिर्फ और सिर्फ बरसात का ही पानी पीता है इसे पपीहा भी कहा जाता है Do you know पपीहा पक्षी की अनोखी बात यह है कि यह अपने अंडे दूसरे पक्षियों के घोंसले में देता है हौर्नबिल पक्षी बंदरों को शांत रहने में मदद करते हैं क्योंकि यह पक्षी उन कीडों को खाते हैं जो उन्हें परेशान करते हैं और बदले में जब बंदर इंसानों को देखते हैं तो वे पक्षियों को चेतावनी देते हैं और इस तरह हौर्नबिल बंदरों के अच्छे दोस्त होते हैं और वे एक दूसरे की मदद करते हैं गोस्ट और्किड के सफेद फूल असपष्ट रूप से भूतियां दिखते हैं और वे पत्ती रहित पौधे द्वारा बनाये गए भ्रम के कारण जंगल में मंडराते हुए प्रतीत होते हैं गोस्ट और्किड जून और अगस्थ के बीच खिलता है आमतोर पर साल में सिर्फ एक बार लगभग एक या दो हफ़ते के लिए या हो सकता है कि यह साल भर के लिए न खिले Do you know गैलियम एक ऐसा मेटल है जो रूम के टेंपरचर पर आपके हाथ पर पिगल सकता है Do you know Secretary Bird Africa का मूल निवासी है और घास के मैदानों में रहता है ये पक्षी उन इलाकों में अधिक पाए जाते हैं जहां अधिक संख्या में सांप होते हैं हालां कि ये पक्षी अपना अधिकांश समय जमीन पर शिकार करने में बिताते हैं लेकिन ये उड़ने में भी अच्छे होते हैं आपने कभी सोचा है कि आखिर स्कूल बस का रंग पीला ही क्यों होता है कोई दूसरा कलर क्यों नहीं स्कूल बस का पीले रंग के होने में खास वज़ा है दरासल लाल रंग के बाद पीला रंग एक ऐसा रंग है जिसे हम आसानी से काफी दूर से भी देख सकते हैं हमारे सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह नेपचियून है जिसके सतह का तापमान माइनस 200 डिगरी सेलसियस है दू यू नो दुनिया में अब तक की सबसे लंबी सरजरी 2001 में 20 डॉक्टरों की एक टीम ने सिंगापुर जनरल अस्पताल में की थी इसे पूरा करने में 103 घंटे का वक्त लगा था यानि ये चार दिनों तक चली थी डू यू नो एक्सोलोल अपने दिमाग के कुछ हिस्सों को दोबारा पैदा कर सकता है इसके साथ ही ये रीड की हड़ी, दिल और हाथ-पैर भी रीजेनरेट करने की क्षमता रखता है आपको जानकर हैरानी होगी कि यदि इसके दिमाग का एक बड़ा हिस्सा निकाल भी दिया जाए तब भी ये इसको दोबारा से विकसित कर सकता है इस देश का नाम नौर्वे है नौर्वे जहां एक तरफ दुनिया के सबसे अमीर देशों में शुमार है तो वहीं तह दुनिया के सबसे खूबसूरत देशों में भी शामिल है यहां की प्राकृतिक सुन्दर्ता ऐसी है कि यहां घूमने के लिए दुनिया के हर कोने से लोग आते हैं यहां ऐसे ऐसे अदभुत नजारे देखने को मिलते हैं जो शायद ही कहीं दिखेंगे Do you know Norway देश में कोई भी व्यक्ती अपनी कमाई को छुपा नहीं सकता? यहां का टैक्स डिपार्टमेंट हर नागरिक की कमाई को अपनी वेबसाइट पर डाल देता है ताकि उसे हर कोई देख सके Do you know देवदास फिल्म देव का किरदार निभाने के लिए सबसे पहले सलमान खान को पसंद किया गया था लेकिन सलमान के दूसरे फिल्मों में व्यस्त होने के कारण ये रोल शाहरुख खान को दे दिया गया क्या आपने ऐसकेलेटर के किनारों पर लगे ब्रिसल्ड पर ध्यान दिया है आपको बता दें कि ऐसकेलेटर पर ब्रिसल्ड इसलिए बनी होती हैं ताकि लोग किनारों से उचित दूरी बना कर रख सके और उनके shoelaces, दुपट्टा, साड़ी आदी एसकेलेटर के किनारों पर न अटके और दुरघटना से बचा जा सके आप लोगों को लगड़ी के हैंगर्स देखकर यही लगता होगा कि ये भी दूसरे हैंगर्स जैसे ही है, सिर्फ थोड़ा अच्छा और अलग दिखने के लिए ऐसा बनाया गया है तो आपको बता दे कि ये वुड़न हैंगर्स देवदार की लगड़ी से बनाये जाते हैं और देवदार की खुश्बू से कोई भी कीड़े सामने नहीं आते यही कारण है कि महंगे कोट या दूसरे कपड़ों के साथ वुड़न हैंगर्स दिये जाते हैं ताकि कीड़े आपके कपड़ों को खराब ना करें डू यू नो जापान में परीक्षा से पहले हर तीन में से एक बच्चे को किट कैट दिया जाता है इसकी वजह बहुत दिल्चस्प है जापानी भाशा में किट कैट को किटो काटो बोला जाता है यह इस तरह बोला जाता है जिससे की सुनने में किटो काथसु लगे, जिसका मतलब होता है कि आप निश्चित रूप से जीतेंगे. हारपी इगल दुनिया के सबसे ताकतवर और सबसे बड़े शिकारी पक्षियों में से एक है. इस पक्षि की आँखों की नजर इंसानों से आठ गुना तेज होती है. इसलिए तो ये एक इंच से भी छोटे शिकारी को 650 फीट दूर से देख सकते हैं. यह पक्षि अपने चेहरे की डिस्क के पंखों को उल्लू की तरह इच्छानुसार नीचे या उपर उठा सकता है. केसर का फूल दुनिया भर में सुगंधित फूलों में से एक है जिससे मसाला केसर बनता है. यह तीन लाख रुपए प्रती किलोग्राम बिखता है. यह महंगा इसलिए. क्योंकि एक पाउंड केसर निकालने के लिए लगभग सत्तर हजार फूलों की आवश्यक्ता होती है. लायर बर्ड संसार के सबसे सुन्दर पक्षियों में से हैं जो केवल आस्ट्रेलिया में पाया जाता है. यह नकल करने में बड़ा ही एक्सपर्ट है. यह दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्तों के भौंकने, तथा कारों के हॉर्न की आवाज की भी नकल कर लेता है. और य एक ऐसा पदार्थ है जिसे बुलबुले का आकार दे कर उसमें पानी भरा जा सकता है. पिग्मी मार्मोसेट काफी छोटे बंदर होते हैं, जो अपना सिर 180 डिग्री तक घुमा लेता है. इस बंदर को लोग करोडों रुपे खर्च करकर खरीदते हैं. क्या आपको पता है क कि हमारा चांद प्रिथवी से हर साल 3.78 सेंटीमीटर दूर जा रहा है. घोडे अपने मूँ से सांस नहीं ले सकते हैं और वे खड़े होकर सो सकते हैं. घोडों की सुनने की शक्ती बहुत अच्छी होती है. वे 360 डिग्री तक के एरिया को देख सकते हैं. Do you know the President Tree? दुनिया का सबसे बड़ा पेड माना जाता है. और यह पेड लगभग 275 फीट लंबा है. लगभग 3400 वर्ष पुराना यह पेड आज भी खड़ा हुआ है. इस विशाल पेड को लोग दुनिया भर से देखने आते हैं. Do you know पीले रंग को हर मौसम में आसानी से देखा जा सकता है? चाहे वो बारिश, फॉग सीजन या कोई भी सीजन हो, पीले रंग की विजिबिलिटी बेहद अच्छी होती है. Do you know नौर्वे की जेलों में कैदियों को इंटरनेट की सुविधा मिलती है? और यहां सबसे बड़ी सज्जा बस 21 साल की कैद है? जैकोबिन कोयल यानी चातक एक ऐसा पक्षी है जो सिर्फ और सिर्फ बरसात का ही पानी पीता है. इसे पपीहा भी कहा जाता है. Do you know पपीहा पक्षी की अनोखी बात ये है कि ये अपने अंडे दूसरे पक्षियों के घोंसले में देता है. Do you know घोस्ट औरकिड के सफेद फूल असपष्ट रूप से भूतियां देखते हैं और वे पत्ती रहित पौधे द्वारा बनाये गए ब्रहम के कारण जंगल में मंडराते हुए प्रतीत होते हैं. घोस्ट औरकिड जून और अगस्ट के बीच खिलता है. आमतोर पर साल में सिर्फ एक बार लगभग एक या दो हफ़ते के लिए. या हो सकता है कि यह साल भर के लिए न खिले. Do you know गैलियम एक ऐसा मेटल है जो रूम के टेंपरचर पर आपके हाथ पर पिगल सकता है? Do you know सेकरेटरी बर्ड अफरीका का मूल निवासी है और घास के मैदानों में रहता है? ये पक्षी उन इलाकों में अधिक पाये जाते हैं, जहां अधिक संख्या में साप होते हैं. हालां कि ये पक्षी अपना अधिकांश समय जमीन पर शिकार करने में बिताते हैं, लेकिन ये उड़ने में भी अच्छे होते हैं. आपने कभी सोचा है कि आखिर स्कूल बस का रंग पीला ही क्यों होता है? कोई दूसरा कलर क्यों नहीं? स्कूल बस का पीले रंग के होने में खास वज़ा है दरासल लाल रंग के बाद पीला रंग एक ऐसा रंग है जिसे हम आसानी से काफी दूर से भी देख सकते हैं हमारे सौर मंदल का सबसे ठंडा ग्रह नेपचियून है जिसके सतह का तापमान माइनस 200 डिग्री सेलसियस है Do you know दुनिया में अब तक की सबसे लंबी सर्जरी 2001 में 20 डॉक्टरों की एक टीम ने सिंगापुर जनरल अस्पताल में की थी इसे पूरा करने में 103 घंटे का वक्त लगा था यानि ये 4 दिनों तक चली थी Do you know एक्सोल अपने दिमाग के कुछ हिस्सों को दोबारा पैदा कर सकता है इसके साथ ही ये रीड की हड़ी, दिल और हाथ पैर भी रीजेनरेट करने की क्षमता रखता है आपको जानकर हैरानी होगी कि यदि इसके दिमाग का एक बड़ा हिस्सा निकाल भी दिया जाए तब भी ये इसको दोबारा से विकसित कर सकता है इस देश का नाम नौर्वे है नौर्वे जहां एक तरफ दुनिया के सबसे अमीर देशों में शुमार है तो वहीं तह दुनिया के सबसे खूबसूरत देशों में भी शामिल है यहां की प्राकृतिक सुंदर्ता ऐसी है कि यहां घूमने के लिए दुनिया के हर कोने से लोग आते हैं यहां ऐसे ऐसे अदभुत नजारे देखने को मिलते हैं जो शायद ही कहीं दिखेंगे Do you know Norway देश में कोई भी व्यक्ती अपनी कमाई को छुपा नहीं सकता? यहां का टैक्स डिपार्टमेंट हर नागरिक की कमाई को अपनी वेबसाइट पर डाल देता है ताकि उसे हर कोई देख सके Do you know देवदास फिल्म देव का किरदार निभाने के लिए सबसे पहले सलमान खान को पसंद किया गया था लेकिन सलमान के दूसरे फिल्मों में व्यस्त होने के कारण ये रोल शाहरुख खान को दे दिया गया क्या आपने एसकेलेटर के किनारों पर लगे ब्रिसल्द्स पर ध्यान दिया है आपको बता दें कि एसकेलेटर पर ब्रिसल्द्स इसलिए बनी होती हैं ताकि लोग किनारों से उचित दूरी बना कर रख सके और उनके shoelaces, दुपट्टा, साड़ी आदी एसकेलेटर के किनारों पर न अटके और दुरघटना से बचा जा सके आप लोगों को लगड़ी के हैंगर्स देखकर यही लगता होगा कि ये भी दूसरे हैंगर्स जैसे ही है सिर्फ थोड़ा अच्छा और अलग दिखने के लिए ऐसा बनाया गया है तो आपको बता दे कि ये वुड़न हैंगर्स देवदार की लगड़ी से बनाये जाते हैं और देवदार की खुश्बू से कोई भी कीड़े सामने नहीं आते यही कारण है कि महेंगे कोट या दूसरे कपड़ों के साथ वुड़न हैंगर्स दिये जाते हैं ताकि कीड़े आपके कपड़ों को खराब न करें Do you know Northern Lights प्रकृती की खूबसूर्ती को दिखाती है इन्हें प्रिथ्वी के सबसे बड़े लाइट शो के तौर पर माना जाता है अभी तक ये नहीं मालूम था कि आखिर वो क्या वज़य है जो Northern Lights को पैदा करती है अकसर लोग किसी की छींकने पर God Bless You कहते हैं लेकिन बहुत से लोग ऐसा क्यों कहते हैं वे खुद नहीं जानते दरसल जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक मिली सिकंड के लिए काम करना बंद कर देता है और इसी लिए उसे God की Blessings दी जाती है ताकि उसे कोई Problem ना आए क्या आप जानते हैं कि पासपोर्ट अपलाई करने के लिए पासपोर्ट साइज फोटो की जरूरत होती है जो बिना किसी चश्मे और टोपी के खींची गई हो इसके अलावा आपके बाल, आपके चेहरे या आपके कानों को नहीं ढख रहे हो और यदि आपने अपने चेहरे पर नया टैटू बनवाया है या आपके चेहरे पर कोई सरजरी हुई है तो आपको नया पासपोर्ट बनवाना होगा आपने पार्क और म्यूजियम में घोडों पर बैठे योद्धाओं की मूर्तियां देखी होंगी लेकिन आपने कभी नोटिस किया है कि इन स्टेटूज में कुछ घोडों की टांगे उपर उठी होती है और कुछ की चारे टांगे जमीन पर ही होती है ये मूर्ति का कोई डिजाइन नहीं होता बलकि इसके पीछे एक कारण है और वह है कि घोड़ा जिसके अगले पैर उपर की ओर होते हैं इसका मतलब है कि इस घोड़े पर बैठा योद्धा युद्ध में मरा है जबकि जिस घोड़े के सभी पैर जमीन पर होते हैं इसका मतलब है कि योध्धा स्वाभाविक रूप से मरा है। जब आप बहुत तीखा खाते हैं तो आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका मुह और जीब जल रही है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मिर्च में एक यौगिक कैपसेसिन होता है। यह यौगिक आपके दर्द रिसेप्टर्स को चकमा देता है जिससे ब्रेन को संदेश जाता है कि जीब दर्द में है और जल रही है। यह केवल मेंटल रियाक्शन है क्योंकि वास्तव में जीब नहीं जल रही होती। बस आपके ब्रेन को ऐसा लग रहा होता है कि जीब जल रही है। Do you know एक मादा मकडी एक बार में तीन हजार से ज्यादा अंडे दे सकती है और इसके एक अंडे में मनुष्य से चार गुना ज्यादा डिने होता है। वुडपेकर एक सेकंड में करीब 20 बार चोंच मारता है। फिर भी इसकी चोंच नहीं तूटती है। आखिर शनी ग्रह पर इनसान क्यों नहीं रह सकते हैं। दरसल शनी ग्रह पर 1800 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से हवाएं चलती हैं। यह प्रित्वी पर चलने वाली हवाओं से पांच गुना अधिक तेज हैं। शनी ग्रह का ओसत तापमान माइनस 178 डिगरी सेल्सियस के आसपास रहता है। ऐसे में यहां इनसान बसने की सोच भी नहीं सकता। क्या आप जानते हैं कि खरगोश के कान एंटीना की तरह काम करते हैं। यह एक बार में दो तरफ से आने वाली आवाजों को सुन सकते हैं और खरगोश के दांत हमेशा बढ़ते ही रहते हैं। तभी तो उन्हें हमेशा कुछ न कुछ कुतरते रहना पड़ता है। Do you know? डेड सी प्रिथवी पर सबसे खारे पानी में से एक है, इसमें सामान्य समुद्री जल की तुलना में लगभग 10 गुना अधिक नमक है और इसमें लोग आसानी से तैर सकते हैं। डेड सी 306 मीटर गहरी है और इसमें कोई भी जीव जन्तु नहीं पाये जाते। क्या आप जानते हैं कि जापान में किट कैट चॉकलेट 400 फ्लेवर के साथ बिखती है और इन चॉकलेट का बच्चों के एक्जाम से बहुत बड़ा संबंध है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ऐसे ही मज़ेदार फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को करें।